आप देख रहे हैं दखल NEWS.
नमस्कार, मैं हूँ एडवोकेट अखिलेश श्रीवास्तव। आज दखल NEWS के माध्यम से हम एक मुद्दे पे, एक गंभीर मुद्दे पे चर्चा करने जा रहे हैं। हमारा इस समय का जो टॉपिक है वो है न्याय। न्याय किसको चाहिए, किसे न्याय मिलना चाहिए? आज वास्तव में न्याय मिलना चाहिए भारतवर्ष को। भारतवर्ष के लिए एक ज्वलंत मुद्दा है Jammu Kashmir का। <clears throat> Jammu Kashmir का ही एक मुद्दा है अनुच्छेद 370 और 35 ए। इसके लिए चर्चा के लिए हमारे साथ पधारे हुए मेहमान हैं श्री प्रमोद सक्सेना जी, जो एक वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए हैं, भारतवर्ष के मंत्री हैं। साथ में हमारे साथ जुड़े हुए हैं श्री राघवेंद्र शर्मा जी, जो राज्य बाल आयोग के अध्यक्ष हैं और Jammu Kashmir मामलों पर इन्हें विशेषज्ञता हासिल है। तो आज की इस परिचर्चा में हम सबसे पहले प्रश्न करेंगे श्री राघवेंद्र जी से। राघवेंद्र जी, ये अनुच्छेद 35 ए और 370 ये क्या है वास्तव में और इस पर इतना बवाल आज क्यों मचा हुआ है?
मुझे लगता है पैंतीस ए तो बाद में आया है, 370 जो पहले 306 था। हमें इसके उसमें जाना पड़ेगा। ये वास्तव में एक अन्याय की धारा है और अन्याय का इसलिए कहूँगा मैं कि केवल ये संवैधानिक तरीके से ही देश के साथ अन्याय नहीं करता है, यह राजनीतिक धोखाधड़ी भी है। और मैं कहूँ कि एक आज़ाद भारत में अगर सबसे बड़ा कोई ब्लंडर कह सकते हैं और आज तक हम उसको ढो रहे हैं तो वो पैंतीस ए है।
प्रमोद जी, ये 35 ए अनुच्छेद जब लागू किया गया तो 35 ए अनुच्छेद लागू करने के लिए ऐसी क्या मजबूरियाँ रही होंगी? उस समय के तत्कालीन सरकार द्वारा इसका निर्णय लिया गया, जो आज जो है भारत स्वयं के लिए एक न्याय का विषय बन गया है।
ये जो धारा 370 की बात आपने करी अभी, वो भारतीय संविधान में एक बड़ी विशिष्ट टाइप की धारा है और इसमें ये अस्थायी धारा थी और कुछ समय के लिए जब तक कि कश्मीर के एक्सेशन से संबंधित जो टेक्निकलिटीज थी वो पूरी ना हो जाएँ तब तक के लिए एक अस्थायी धारा वहाँ पे बनाई गई थी, इस उम्मीद के साथ कि धीरे समय के साथ ये समाप्त हो जाएगी। और कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूशनल जो असेंबली थी उसके समापन तक ये काम पूरा नहीं हो पाया और कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली अलग से गठित की गई। तो उन टेक्निकलिटीज़ को पूरा करने के लिए अचानक से एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से सन उन्नीस सौ चौवन में पैंतीस ए एक अनुच्छेद संविधान में जोड़ दिया गया। अब ये पूरे विश्व में एक बड़ी विचित्रताओं से भरा मामला है हिंदुस्तानी जो हमारा जो भारतीय संविधान है इसमें, कि जहाँ पर एक तरफ किसी भी कानून में अमेंडमेंट के लिए, संविधान में अमेंडमेंट के लिए एक पूरी प्रक्रिया है, संवैधानिक प्रक्रिया है, वहाँ पर एक अनुच्छेद मात्र प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से जोड़ दिया जाना, ये आज तक, इसीलिए इसको चुनौती दी गई है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, इसलिए मैं इस पर बहुत कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि मामला सब जुडिस है और माननीय सर्वोच्च न्यायालय के सामने ये मामला है। लेकिन बिना संविधान में एक अनुच्छेद जोड़ दिया जाए और उसमें किसी प्रकार से पार्लियामेंट की कोई कंसेंट नहीं हो, यद्यपि पार्लियामेंट का जो गठन होता है वो राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति जी से मिलकर होता है, तो अकेला क्या एक पार्ट ऑफ जो पार्लियामेंट है, माननीय राष्ट्रपति जी अकेले एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के थ्रू एक अनुच्छेद संविधान में जोड़ सकते हैं? ये अभी मामला माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने प्रश्नगत है।
राघवेंद्र जी, अनुच्छेद 35 ए एक ऐसा अनुच्छेद है जो Jammu Kashmir विधानमंडल को स्थायी निवासी परिभाषित करने की, नागरिकों के विशेषाधिकार करने का उन्हें अधिकार देता है और इस आदेश को राष्ट्रपति के आदेश से 14 मई उन्नीस सौ चौवन को अनुच्छेद 370 के खंड एक में जोड़ा गया। तो 35 ए जब जोड़ा गया तो ये विशेषाधिकार का एक वहाँ के नागरिकों को अधिकार मिला, जिसके तहत पाकिस्तानी नागरिक अगर Jammu Kashmir के किसी निवासी लड़की से अगर विवाह करते हैं तो उन्हें भारत की नागरिकता प्राप्त हो जाती है, जबकि भारत का नागरिक अगर कश्मीर की लड़की से शादी करता है तो यहाँ उसे नागरिकता तो मिलती ही नहीं है, बल्कि इसके एवज में कश्मीरी लड़की की नागरिकता भी समाप्त हो जाती है। इस संबंध में ये 35 ए वास्तव में भारतवर्ष को लाभ देने के लिए जोड़ा गया या पाकिस्तान को लाभ देने के लिए जोड़ा गया?
जैसे मैंने कहा कि ये वास्तव में जो अनुच्छेद है अन्याय का अनुच्छेद है। अगर आप देखें इसके पुराना थोड़ा सा पीछे जाने के देखें 370 कैसे हमारे संविधान में इंट्रोड्यूस हुआ, उसका भी अगर आप देखें तो 370 को इंट्रोड्यूस करने के लिए भी हमारी कोई जो संविधान सभा बनी थी उसकी तरफ से प्रस्ताव नहीं आया था। ना तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का प्रस्ताव था, ना जो और संविधान सभा के लोग थे उनकी तरफ से था। ये सबसे आखिरी में जब बिल्कुल संविधान सभा अपने निर्णय ले चुकी थी, उस समय लास्ट में किसी ने उसको जुड़वाया है और वो जुड़वाते समय सारी चीज़ें उसमें हैं कि एक अस्थायी व्यवस्था है। और जैसे आदरणीय वकील साहब ने अभी बोला है कि चूँकि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली तो सभी स्टेट्स की बनी हुई थी, क्योंकि अब हमारे देश का संविधान बनना है और संविधान के आधार पर आगे चलना है। कुछ एक फेडरल सिस्टम में कुछ काम राज्य के होंगे, कुछ होंगे केंद्र के। इन दोनों को तय करने के लिए जब था कि अपना संविधान हर राज्य को अपना अपना बनाना है, अपनी व्यवस्था इस तरह की, ये बनाने के लिए उसमें आर्टिकल 370 को एक अस्थायी रूप से जोड़ा गया। उसको जब जोड़ने के बाद तुरंत जैसे सारे राज्यों में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनी थी वो समाप्त हो रही थी, इसको भी समाप्त करने की बात आई तो उस समय जे एंड के की परिस्थितियाँ थोड़ी सी अलग हो गई थी। अलग ऐसी हो गई थी कि 1947 में जब भारत में विवाह उसका एक्सेशन हो गया था तो पाकिस्तान ने कबायलियों के रूप में भारत पे हमला, उस क्षेत्र पे हमला कर दिया था। तो ये कहा गया कि चूंकि यहाँ स्थितियाँ सामान्य नहीं है, सामान्य होते ही हम इस जो हम इसमें अनुच्छेद जोड़ रहे हैं इस अनुच्छेद को हटा दिया जाएगा।
उतने समय के लिए एक अस्थायी व्यवस्था थी, लेकिन वो आज अस्थायी व्यवस्था इतनी लंबी बनी हुई है और इसके बाद 1954 में जो राष्ट्रपति महोदय का एक प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के रूप में शामिल हुआ है, वो ऑर्डर वास्तव में अगर देखें तो इतनी विसंगतियों का है, कोई भी व्यवस्था इस देश के अंदर किसी नागरिक के मूल अधिकारों के हनन करके नहीं बनाई जा सकती। हम आज देखते हैं कि थर्टी फाइव ए से लोगों के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है, जो संविधान ने हमें अधिकार दिए उन्हीं का पालन नहीं हो रहा है। वो व्यक्ति जो 1947 में, मैं कहूँ विभाजन के समय में अगर पश्चिम पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं, वो भारत के नागरिक हो सकते हैं लेकिन जे के नागरिक नहीं हो सकते। वो भारत की सरकार को वोट सकते हैं लेकिन जे को वोट नहीं दे सकते। और तो और आप देखिए कि जो हमारे सैनिक Jammu Kashmir में लड़ते हुए अपने प्राणों का उत्सर्ग कर देते हैं, वो उस जगह पर नहीं रह सकते। मुझे लगता है इससे बड़ा तो अन्याय कोई दुनिया में हो ही नहीं सकता। जो पहला परमवीर चक्र विजेता भारत का पंडित सोमनाथ शर्मा, वो आज अपने उसके बच्चे नाती पोते वहाँ नहीं रह सकते, जिसने अपने प्राणों की आहुति दी है देश की रक्षा के लिए। तो मैं मानता हूँ कि अगर संविधान के साथ में, संविधान के द्वारा देश के साथ में अगर कोई सबसे बड़ी धोखाधड़ी है तो वो यही है।
प्रमोद जी, इसमें अगर आप देखें 370 में तो आर्टिकल 14 मौलिक अधिकारों का उल्लंघन, जो कानून के समक्ष समानता एवं कानून के समान के समक्ष समान संरक्षण का है। आर्टिकल 21 जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार है, ये भी जो है भारत के नागरिकों का पूर्ण रूप से ये उल्लंघन करता है। इसके बारे में थोड़ा प्रकाश डालें।
एक थोड़ा सा एक बड़ी मज़ेदार बात है भाई साहब ने जिस पे थोड़ा सा इंगित किया कि भारत के संविधान को जो सर्वश्रेय, जो लिखने का एक श्रेय जाता है मोटे तौर पर, वो श्रेय जाता है डॉक्टर बी आर अंबेडकर को।
जी।
और बड़ी मज़ेदार बात है कि जब ये लिखी जा रही थी धारा 306, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने इस पर दस्तखत करने से मना कर दिया था। ये संविधान सभा की जो बहस है उनके अगर हम डिटेल्स देखें तो उसमें ये चीज़ उपलब्ध है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर कह रहे थे ये देश विरोधी प्रोविज़न है, इस देश विरोधी प्रोविज़न को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा लिखे गए संविधान में नहीं डाला जा सकता। इतने हार्ड वर्ड्स यानी इतने कठोर शब्द का उपयोग डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने किया और उन्होंने इस पर्टिकुलर ये जो धारा 306 थी इस पर दस्तखत करने से मना कर दिया था, ना दस्तखत किए उन्होंने। ये उनको परे हटाकर ये प्रोविज़न जोड़ा गया है। और जो आपने जो बात करी, बात यही है कि जो मीठा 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 गप और कड़वा कड़वा थू वाली जो परिस्थिति आई है कि हमारे देश के जो मौलिक अधिकार हैं संविधान में प्रदत्त, वो Jammu Kashmir में लागू नहीं है, क्योंकि Jammu Kashmir की जो असेंबली है उसकी स्वीकृति के बिना वहाँ पे भारतीय कोई कानून लागू नहीं हो सकता।
यही यहीं पर आर्टिकल 14 और आर्टिकल 21 का भी उल्लंघन करता है।
संविधान के भी वही खंड वहाँ लागू हो सकते हैं जिनको कि Jammu Kashmir की असेंबली स्वीकार कर ले। Jammu Kashmir की असेंबली ने आज तक मौलिक अधिकारों को वहाँ पर स्वीकार नहीं किया है, इसलिए आप चौदह से लेकर के इक्कीस तक कुछ भी Jammu Kashmir में लागू नहीं है। नंबर एक, इसकी वजह से यहाँ तक कि जो आरक्षण का मुद्दा है, जो वीकर सेक्शंस को आरक्षण दिया जाना रहता है, ये भी तो उनका मौलिक अधिकार है।
हाँ अल्पसंख्यक वहाँ जो हिंदू और सिख हैं, सोलह सोलह प्रतिशत का आरक्षण का उनको अधिकार है, वो भी वहाँ नहीं है।
वहाँ वही वही एक से एक जुड़ी हुई बातें हैं, एक से एक जुड़ी बातें नहीं। वहाँ जो बेचारे पंजाब से सफाई कर्मी वाल्मीकि समाज के ले जाए गए थे हजारों की संख्या में, क्योंकि कश्मीर में जिस तरह के लोग थे वो सफाई का काम नहीं कर सकते थे, इसलिए पंजाब से उन्होंने वाल्मीकि समाज को बुलाया और उनको सारे लालच दे के कि तुमको यहाँ के नागरिक बनाए जाएंगे, इस तरह के पूरे आश्वासन दे के उनको बुलाया गया। लेकिन आज़ादी के बाद पूरे देश में एस सी एस टी आरक्षण लागू है, लेकिन वाल्मीकि समाज को इसी जो जो ये एक विषमता है संविधान की भारत में, धारा 370 के कारण, पैंतीस ए के कारण, उस वाल्मीकि समाज के लोगों को चाहे उनका बच्चा पीएचडी कर ले, चाहे वो कितनी भी बड़ी पढ़ाई पढ़ी पढ़ाई लिखाई कर ले, उसको वहाँ पे सफाई कर्मी से अधिक की नौकरी नहीं मिल सकती। तो धारा 14 से लेकर के 21 में जो फंडामेंटल राइट्स हमारे संविधान में दिए गए हैं, उनका जिस तरीके से तहस नहस Jammu Kashmir की जो व्यवस्थाएं करती हैं, ऐसा दुनिया में कहीं उदाहरण
और वो नौकरी का वेतन भी मात्र पच्चीस सौ रुपये जो उस समय से फिक्स था, आज भी है।
बिल्कुल बिल्कुल।
उसके ऊपर कोई
तो इस तरह का अनाचार और दुराचार किसी समाज के साथ, एक वर्ग के साथ कहीं समाज कानूनी तौर पे हो सकता है, संवैधानिक के तौर पे हो सकता है, ये बड़ा आश्चर्य का विषय है और पीड़ा का भी विषय है।
प्रमोद जी, धारा 370 जो है, अनुच्छेद 370 सॉरी, ये विधानसभा के कार्यकाल को छह साल है, बाकी पूरे देश में विधानसभा का कार्यकाल पाँच साल है। वहाँ पर सबसे अजीब बात जो सबसे ज़्यादा कचोटती है आज भी भारत के प्रत्येक नागरिक को कचोटती है कि राष्ट्रीय ध्वज एवं राष्ट्रीय प्रतीकों का अपमान जो है वहाँ अपराध नहीं है।
मैंने आपसे कहा ना कि जो भी भारतवर्ष के अंदर भारतीय संविधान के अंतर्गत पार्लियामेंट जो कानून पास करती है, वो बिना Jammu Kashmir की असेंबली के स्वीकृति के वहाँ पर कानून के तौर पे लागू नहीं हो सकता। तो अब ये उनकी मानसिकता है कि वो भारतीय प्रतीक चिन्हों से संबंधित कानून को भी अगर अपने यहाँ लागू नहीं करने देना चाहते, तो इससे अपने आप परिलक्षित होता है कि वहाँ पर किस प्रकार की एक राजनीतिक व्यवस्था काबिज है।
राघवेंद्र जी, आपने Jammu Kashmir के ऊपर बहुत काम किया है, देश में प्रत्येक व्यक्ति आपके इस कार्य की सराहना करता है और जानता है। हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि ऐसी क्या मजबूरी रही उस समय 370 के लिए कि उच्च न्यायालय के आदेश भी Jammu Kashmir पर लागू नहीं है और भारत की जो संसद है, संसद को Jammu Kashmir के बारे में सीमित अधिकार है, संचार का अधिकार है। संचार के अलावा वहाँ भारत सरकार को केवल दो और अधिकार है, एक है रक्षा का और दूसरा है विदेश मामलों का। इसके अलावा सरकार या संसद को ना तो कोई कानून बना सकती है और ना ही वहाँ पर कोई कानून अपना लागू करवा सकती है। तो ऐसी क्या बात रही, ऐसी क्या भारत के साथ अन्याय किया गया कि आज भारतवर्ष में एक भारत होते हुए भी दूसरा भारत हमें Jammu Kashmir में देखने को मिलता है।
मुझे लगता है इसके लिए हमें उस समय की जो पॉलिटी, हमारा जो पूरा सिस्टम था, उसकी मानसिकता को समझने की आवश्यकता है। जब मैं पॉलिटी के बारे में बात करता हूँ तो केवल राजनेता उसमें शामिल नहीं है, उस समय के जो ब्यूरोक्रेट्स होंगे वो भी हैं और बड़े लेखक, पत्रकार, जो भी एक बुद्धिजीवी लोग होंगे, उन सबको भी एक उनके उस समय के मानस को समझने की बहुत आवश्यकता है। सबसे बड़ा मैं कहूँ कि भारत और पाकिस्तान में जब मैं दोनों की कश्मीर की पॉलिसी या विदेश नीति पर विचार करता हूँ तो मैं देखता हूँ कि पाकिस्तान की जो पॉलिसी है वो डे वन से ही एक सी ही चली आ रही है। लेकिन हमारे में आज मैं कहूँ अभी पिछले दो पाँच साल से छोड़ दिया जाए तो हमारे में क्लियरिटी ही नहीं है हमारे पूरे पॉलिटिकल सिस्टम के अंदर। वो कैसा है मैं आपको उदाहरण के तौर पे बोलूँ कि जब देश आज़ाद होने के कगार पे खड़ा था, ये तय हो गया कि पाकिस्तान नाम का एक देश मजहब के आधार पे बनेगा। जब उसको मजहब के आधार पर बनाना है और भारत भारत है जो कि एक हम जानते हैं जिस तरह की यहाँ की संवैधानिक व्यवस्था है वो वैसा चलेगा। तो उस दिन से भी हमारे दिमाग में आज तक ये चल रहा है, हमारे कुछ पॉलिटिकल लोगों के दिमाग में, चाहे मैं कहूँ देश के पहले प्रधानमंत्री नेहरू जी से अगर उसकी विचार किया जाए तो उनको लगता था कि ये पाकिस्तान में होना चाहिए था क्योंकि मुस्लिम मेजोरिटी स्टेट है, कुछ ना कुछ इससे ज़्यादा अन्याय हो गया है, कुछ इनकी अलग इच्छाएं थीं। तो हमारे हमारे मन में हमारे जे एंड के के प्रति आज भी बहुत क्लियरिटी नहीं होने की वजह से इस समस्या को हम आज तक यहाँ लेकर के खड़े हैं। और मैं कहूँ दुर्भाग्य से इस पूरे के पूरे सिस्टम को इसी तरह से चलाया है। कई बार हम देखते हैं जब नवाज शरीफ भारत में आए और नवाज शरीफ ने जब बैठ करके यहाँ बोला कि हम भारत से सारी बातों पर बात करने के लिए तैयार हैं और यहाँ तक कि कश्मीर पर भी चर्चा करेंगे। नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान नहीं पहुंच पाए, इससे पहले उनके पुतले जलने लगे और उन्हें उतरने से पहले बोलना पड़ा कि साहब वो मैंने ऐसा नहीं बोला, उसको क्लियर करना पड़ा। हमारे यहाँ देखिए हम कई बार बोलते हैं साहब हम चर्चा कर लेते हैं, जब हम कोई ना कोई नेगोशिएशन की बात करते हैं तो कुछ ना कुछ ले दे के होता है। वो तो जब ले दे के नेगोशिएशन होना है तो किस बात का ले दे के? साहब जिस दिन इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन पे दस्तखत हो गए हैं उस दिन भोपाल की तरह जे एंड के भी भारत का हिस्सा हो गया है। देश का पंद्रहवें नंबर का राज्य है, इसमें कोई संशय नहीं है। हमारे हिस्से पर पाकिस्तान ने कब्जा किया है, आज नहीं तो कल हमें उसको खाली कराना है और भारत के अखंड हिस्से को हमारे पास रखना है। जिसके मन में इसके प्रति संदेह है, मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो देश को समझने का प्रयास नहीं किया और उनके अपने व्यक्तिगत एजेंडे लागू करने का प्रयास है।
यहाँ पर हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। ब्रेक के बाद शीघ्र ही आपके सामने उपस्थित होंगे इस चर्चा को आगे बढ़ाते हुए।
आप देख रहे हैं दखल news.
Rabindranath Tagore University, formerly known as AISECT University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के पीड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गाँव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक,
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल न्यूज़।
From quality education to 100% placement assistance, student gets everything at LNCT University.
इसीलिए LNCT University है most trusted name among students. Admissions open for UG and PG.
Choose the best to be the best. LNCT University. Log on to lnctu.ac.in.
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।
नमस्कार, पुनः आपके सामने हाजिर हैं उसी ज्वलंत मुद्दे पर आगे की चर्चा को आगे बढ़ाते हुए। हमारा प्रश्न प्रमोद जी से है। प्रमोद जी, 14 मई उन्नीस सौ चौवन को या इसके 10 वर्ष पूर्व राज्य में रहने वाले ही नागरिक जो है राज्य के स्थायी नागरिक होंगे, ऐसा इस 370 में इस बात का उल्लेख है। भारत की आज़ादी जब उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गई थी तो उन्नीस सौ चौवन वाली बात इसमें कहाँ से आई?
नहीं, आपको मैं करेक्ट कर दूँ, ये 14 मई उन्नीस सौ चौवन को तो ये लागू हुआ है। इसमें जो नागरिकता वाला सवाल है वो 43 से पहले वाला है। जो 1943 से पहले Jammu Kashmir में बसे लोग थे, केवल वो Jammu Kashmir में रह सकते हैं या स्थायी निवासी हो सकते हैं। ये और भी बड़ी विचित्र बात है। जब उन्नीस सौ चौवन में अगर कोई कानून लागू हो रहा है या कोई आपने कोई अनुच्छेद या कोई जिस तरह का आपने प्रावधान किया है, तो फिर 1943 से क्यों भाई? 1943 में तो देश भी आज़ाद नहीं हुआ था, अंग्रेजों के हम अधीन थे उस समय। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो देश आज़ाद हुआ, जब देश में पाकिस्तान से आए हुए नागरिक 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से उनचास तक या एक्सेशन तक कई जो तत्काल उस समय बंटवारा हुआ, तो कई लोग बेचारे घरों से उजड़े, पाकिस्तानी क्षेत्र से भारत में आए, भारत से पाकिस्तान गए। लेकिन कश्मीर क्षेत्र में ऐसी क्या बात थी कि उन्नीस सौ तैंतालीस से पहले जो कश्मीर के नागरिक थे उसका कारण था, ये टारगेट किया गया था कि जो पंजाब से और जम्मू क्षेत्र से जो लोग Jammu Kashmir में आ गए हैं, उनको वहाँ का नागरिक नहीं बनने देना है। ये पूरी प्लानिंग जो मिस्टर अब्दुल्ला थे उस समय, शेख अब्दुल्ला, उनके दिमाग में एक खुराफात थी। अब चूँकि ये मामला कोर्ट में है, कोर्ट डिसाइड करेगा कि पैंतीस ए का विषय क्या है, लेकिन एक निश्चित तौर पे एक खुराफात वो थी लोगों को जो पाकिस्तान क्षेत्र से पिटपुटा के आए थे। मैं खुल के कह सकता हूँ कि जो हिंदू आबादी वहाँ से जो प्रताड़ित होकर आई थी, उसको Jammu Kashmir में ना बसने थे, क्योंकि उनकी संस्कृति जो थी, उनकी सांस्कृतिक पहचान वहाँ से थी, वो जम्मू से थे, पंजाब से थे, ऐसे क्षेत्र से थे कि वो सांस्कारिक संस्कृति के माध्यम से उस क्षेत्र से जुड़े हुए थे, तो उनकी स्वाभाविक पसंद वहाँ पे बसना था। लेकिन आज दिनांक तक उनको वंचित रखे जाने के लिए केवल यह प्रावधान जोड़ा गया था और ये खुराफात से ज़्यादा कुछ नहीं था। देखते हैं इसमें माननीय सुप्रीम कोर्ट क्या निर्णय लेती है।
राघवेंद्र जी, अनुच्छेद 370 जो है वो महाराजा हरि सिंह और नेहरू जी के मध्य एक समझौता हुआ था, जिसको इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है, जो आपने पहले भी कहा है। इसके पश्चात उन्नीस सौ बावन में अपने यहाँ के तत्कालीन जो प्रधानमंत्री थे नेहरू जी और वहाँ के जो Jammu Kashmir के तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, मैं प्रधानमंत्री शब्द का यूज़ कर रहा हूँ यहाँ, शेख अब्दुल्ला थे, उनके साथ ये एक एग्रीमेंट हुआ है जिसे पैंतीस ए के रूप में बाद में बनाया गया। इसको जब बनाने के लिए मंशा ही इनकी ठीक नहीं थी, उसके साथ में ही पैंतीस ए में जो चीज़ें लिखी गई, तो ऐसी क्या मजबूरी रही होगी भारतवर्ष की उस समय कि इसको पैंतीस ए को उन्होंने माना भी, लागू भी करवाया और जो आज तक एक विवाद जो है हमारे साथ भारतवर्ष के साथ एक अन्याय के रूप में आज तक चला आ रहा है।
देखिए, पहले तो सबसे पहले मैं कहूँ ये विवाद नहीं, एक विवाद तक नहीं है, ये पूरा एक बनाया हुआ है और साथ में एक पर, विशेष समुदाय के ऊपर अन्याय करने के लिए है। संविधान कभी किसी को वर्ग, जाति, धर्म के आधार पर अन्याय करने की अनुमति नहीं देता है। दूसरा सबसे बड़ा, जैसे मैंने अभी जहाँ अपनी बात खत्म कर रहा था मैं वहीं कहूँ कि हमारी उस समय के पॉलिटी सिस्टम के अंदर ये पूरा माइंडसेट बना हुआ था कि कहीं ना कहीं हम इसमें कुछ ना कुछ निगोशिएशन करना है। और हम देखते हैं, केवल मैं अगर इसके बारे में कहूँ तो दो ये नब्बे के बाद थोड़ा सा कुछ सही ट्रैक पर चला है और पिछला जो मनमोहन सिंह जी का कार्यकाल है, फिर उन्होंने उसी ट्रैक पर चलना शुरू किया। एक इंटरलोकेटर कमेटी बना दी जाए, कमेटी वहाँ बात करेगी, इंटरलोकेटर कमेटी में कुछ आदान प्रदान होगा, कुछ टेबल पर बैठ के हम समझौता कर लेंगे। तो पूरे के पूरे सिस्टम के अंदर एक कन्फ्यूज़न क्रिएट किया हुआ है। मैं कहूँ जे को यह एक मिसहैंडलिंग है और एक गलत तरीके से हम उसको मिसकोटेड है, मिसहैंडलिंग है और वैसा ही हम उसको आज तक चलाए जा रहे हैं। आर्टिकल 370 के बारे में मैं अगर कहूँ तो उस समय भी जब बात हो रही थी तो यही था कि कुछ समय के लिए है, क्योंकि परिस्थितियाँ वहाँ ऐसी हैं, सामान्य परिस्थितियों में हटा देंगे। आज भी उसी बात पे संविधान में जो लिखा है और 370 कैसे हटाएँगे उसी में लिखा हुआ है। अगर आप 370 को पढ़ करके देखिए तो उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि इसको वापस कैसे किया जाएगा। जब उसी में उसके वापस लेने की व्यवस्था है तो मुझे लगता है कि वास्तव में के अंदर ये तो अभी तक हट जाना चाहिए था और नहीं है तो जब तक ये 370 रहेगा, जब तक ये सारी विषमताएँ बनी रहेंगी और जब तक ये विषमता बनी रहेगी तो हम कहेंगे कि हम एक जे के बारे में जो हमारा सोच होना चाहिए वो हम बहुत क्लियर करके जे के लोगों के साथ न्याय नहीं कर पाएँगे। और ये न्याय केवल वहाँ के हिंदुओं के साथ ऐसा नहीं है, वहाँ की मुस्लिम आबादी के साथ भी अन्याय है। आप देखिए पूरे देश भर के अंदर में पॉलिटिकल रिजर्वेशन है, लेकिन वहाँ है क्या? पूरे देश भर के अंदर में पंचायतों में कुछ व्यवस्थाएँ हैं, जे में क्या हो रहा है? और यहाँ तक कि जम्मू की आबादी ज्यादा होने के बाद भी विधानसभाएँ कम हैं, कश्मीर की आबादी कम होने के बाद भी विधानसभाएँ देखें तो जम्मू की जनता के साथ अन्याय करने का अधिकार किसने दिया?
पंचायतों को तो कोई भी अधिकार नहीं वहाँ।
आप कुछ कह रहे हैं?
पंचायतों को तो वहाँ कोई भी अधिकार नहीं है। पंचायतों के सारे अधिकार 370 ने समाप्त कर दिए।
साहब कुछ पंचायतें तो वहाँ विधानसभा और लोकसभा से भी बड़ी हो जाती हैं और पंचायतों के तो ठेके होते हैं, वहाँ पंचायत में तो चुनाव होते ही नहीं है। आप कल्पना करें कि इस देश के अंदर आज इक्कीसवीं सदी में बैठ करके भी इतना बड़ा अन्याय हो रहा होगा। जैसे अभी आदरणीय वकील साहब ने जो विषय रखा कि जब आज़ादी के समय में जो लोग पाकिस्तान से भारत आए थे, स्वाभाविक रूप से कुछ लोग वहाँ रुक गए थे क्योंकि आपने बोला कि क्लाइमेट और कल्चर के हिसाब से वो उनको बहुत सूट करता था। ढाई लाख लोग वहाँ रुक गए थे, वो आज भी अपने वोटिंग राइट और अपने अधिकारों के लिए हैं। उसके बाद जो 10-12 लाख लोग पूरे देश भर में फैले हुए थे, उसमें तीन-तीन प्रधानमंत्री बन लिए। आप सोचिए वही भावना लेकर के वो देश में भारत में आया था, वो आज वोटर नहीं है, लेकिन उसके अलावा बाकी लोग प्रधानमंत्री भी बन जाते हैं। तो मुझे लगता है कि उसके साथ कितना बड़ा अन्याय है, इसके बारे में कल्पना कर सकते हैं। दूसरी मैं एक और मजेदार बात बताता हूँ आपको। Jammu Kashmir के अंदर जो कुल विधानसभाएँ हैं और वो लगभग होंगी शायद 123
थर्टी सेवन हाँ उनको मिला गया पाकिस्तान
अ, उनको मिला करके, और केवल 87 पे चुनाव होता है। पूछा भैया ये क्यों? तो उन्होंने कहा कि साहब जो लोग, क्योंकि जे के के कुछ हिस्से पर पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया, वो हिस्सा हमारा है, तो हम कहते हैं कि जो लोग वहां से आए हुए हैं उन लोगों के लिए हमने खाली रखी है। तो वहां के जो लोग माइग्रेट हैं उन्होंने बोला कि साहब वो हम चूंकि हमारे लिए आपने विधानसभा खाली रखी है, आप हमें वहां से चुनाव लड़ा दीजिए, हमें वहां का प्रतिनिधित्व दे दीजिए। तो इसके लिए तैयार नहीं है। और तैयार ना होने का कारण क्या देते हैं, अगर हम आपको यहाँ माइग्रेट का पर्सन मान लेंगे, रिफ्यूजी मान लेंगे, तो हमारा उससे दावा कमजोर हो जाएगा। तो आज भी बेचारों को रिफ्यूजी के भी अधिकार नहीं हैं, बाकी तो सब अलग है। जिस घर में वो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद रहने लगे थे, आज भी उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के 2019 तक वो उसके मालिक नहीं है, वो उसके कस्टोडियन है केवल।
और वो कस्टोडियन के रूप में किराया देते हैं जो उन्नीस सौ सैंतालीस में देश को छोड़ के चला गया उसके लिए। मुझे लगता है जब मैं जे को देखता हूँ, 370 को पढ़ता हूँ, तो ऐसा लगता है कि इतना बड़ा ब्लंडर कानून के नाम पर, न्याय के नाम पर, संविधान के नाम पर कैसे किया सकता है। और बहुत ही लगता है। और मैं इसमें मानता हूँ कि उस समय के सारे लोग, चाहे वो बुद्धिजीवी हों, चाहे वो लेखक हों, पत्रकार हों, जितने लोग जिनको समाज में एक विशेष स्थान रखते थे, वो सब बराबर के दोषी हैं, क्योंकि उन्होंने भी समाज के साथ अन्याय किया है, इस वास्तविक बात को समाज के सामने नहीं आने दिया है। इसलिए आज हम सत्तर साल के बाद भी इस अन्याय के 370 को लेकर के चल रहे हैं।
मालवा के गाँव में आप गए हो कभी? मालवा के गाँव में अगर जाएँ तो एक ओटला बना रहता है बाहर घर के, वो प्रिमाइसिस में होता है घर की, लेकिन बाहर वो चबूतरा अपन बोलते हैं, वहाँ ओटला बोला जाता है। वो जो बुज़ुर्ग होते हैं बेचारे घर के, कुछ लोग वो ओटले पे ही बैठे रहते हैं, भरी बारिश में भी वो बेचारे घर के अंदर नहीं जाते, उसी घर में रहते हुए भी वो ओटलावासी हो गए बेचारे, वो सारे जो वहाँ से आए ना प्रवास, जम्मू से ही आए हैं वो, मुजफ्फराबाद से आए हैं, जम्मू से उस क्षेत्र से आए हैं, लेकिन अपने ही घर में जो है वो ओटले पे बैठे हुए हैं, उन्हें अंदर घुसने की परमिशन नहीं है, बाहर हो जा नहीं सकते।
कोटलावासी Jammu Kashmir की यही हालत है। इसको इसको देखते हुए
बड़ी विचित्र स्थिति है।
प्रमोद जी, पैंतीस ए और 370 दो अलग अलग चीज़ें हैं। 370 भारत के अन्य राज्यों में भी लागू है। कर्नाटक में हम देखें, हिमाचल में हम देखें, 370 वहाँ भी है, लेकिन Jammu Kashmir की तरह पैंतीस ए वहाँ लागू नहीं है। जब संपत्ति के लिए भी हम जाते हैं तो उत्तराखंड में भी सरकार को नागरिकों, सरकार ने कानून बना रखा है कि नागरिकों को सीमित संपत्ति खरीदने के अधिकार है, किंतु यहाँ तो वो भी अधिकार नहीं है।
देखिए, इसको इस रूप में देखना पड़ेगा, वो बहुत ज़रूरी है। जैसे मिजोरम है, नागालैंड है, अरुणाचल है, मेघालय है, ये विशिष्ट क्षेत्र हैं। हमारे संविधान में फिफ्थ और
नहीं, हम मुझे लगता है हम इसमें देखें, हमारे ट्राइबल एरिया में भी आप किसी वनवासी की जगह नहीं खरीद सकते आप।
ट्राइबल एरिया, उसी की बात त्रिपुरा में अभी अभी भी नाइन शेड्यूल में है ये चीज़ तो। अब हाँ भाई, ये बिल्कुल ये अच्छी पॉजिटिव बात है।
ये उन्हें संरक्षित करने के लिए की एक धारणा थी, किंतु यहाँ यहाँ संरक्षण की बात नहीं है, यहाँ तो पूरे का पूरे एक राज्य को अलग थलग कर देने की बात है।
यहाँ खुराफात है यहाँ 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 बिल्कुल
आज भारत सरकार 700 करोड़ के दो पैकेज भेज रही है।
यहाँ प्लानिंग से किया गया।
Jammu Kashmir के लिए विशेष स्वायत्तता का दर्जा है। Jammu Kashmir पर अन्य राज्यों की तुलना में एक तिहाई राशि भारत सरकार ज्यादा खर्च कर रही है।
नब्बे प्रतिशत नब्बे प्रतिशत राशि भारत सरकार खर्च कर
उसके बाद भी Jammu Kashmir के अलगाववादी और उससे पाकिस्तान से वो रखने वाले, सॉफ्ट कॉर्नर रखने वाले आज भी Jammu Kashmir को वास्तव में पूरी तरह से भारत का होना नहीं देना चाहते। क्या कारण है इसका?
अभी अभी एनआईए की जो जांचें हैं वो तो बड़ी गंभीर हैं कि भाई पाकिस्तान से ये लोग फंडिंग ले रहे हैं। पाकिस्तान से फंडिंग, बड़ी बड़ी फंडिंग ले रहे हैं सिर्फ इसलिए कि कैसे वहाँ माहौल को भारत के खिलाफ बनाया जा सके, और उन लोगों को भारत सरकार भी पैसे दे रही थी अभी तक।
जो जानकारियाँ आई हैं, बड़ी चौंकाने वाली जानकारियाँ हैं कि भारत सरकार भी उन्हें पैसे देती थी, पाकिस्तान सरकार भी उन्हें पैसे दे रही है। दोनों तरफ़ से मज़े लेने वाले लोग, सिर्फ़ इसलिए कि पाकिस्तान क्यों पैसे देगा उन्हें भारत विरोधी एजेंडा बनाए रखने के लिए? भारत सरकार क्यों पैसे दे रही थी अभी तक कि ये चुपचाप रहें? मतलब कुछ, लेकिन वो उनसे उनसे उम्मीद रख सकते हो आप कि वो भारत के पक्ष में बोलेंगे?
मुख्य धारा में लौटाएँ।
कुल मिला के इस सब में Jammu Kashmir की जनता पिसी है। जहाँ तक 370 मैंने बोला कि फिफ्थ और सेवन्थ सेवन्थ शेड्यूल है हमारे संविधान में, उसमें विशेष जो आदिवासी जैसे हमारे अंडमान निकोबार में भी हैं, त्रिपुरा में भी हैं, इन लोगों को संरक्षित करने के लिए उनकी एक अपनी संस्कृति है, उस संस्कृति को संरक्षण देने के लिए और ये विविधता में एकता हमारे देश की जो विशेषता है, इसकी गारंटी देने के लिए कि भाई आपकी संस्कृति से हम छेड़छाड़ नहीं करेंगे। और वहाँ जगह कम है, हम देख सकते हैं, आप त्रिपुरा जाएँगे, मेघालय जाएँगे, वहाँ पे बहुत ही जटिल परिस्थितियाँ हैं, वहाँ ज़मीन बहुत कम है, वहाँ पे बाहर से लोग जाके बसने लगेंगे तो वो जो लोकल लोग हैं उनके लिए निश्चित रूप से समस्या खड़ी हुई। हिमाचल में भी ऐसे कानून है, उत्तराखंड में भी ऐसे कानून है, वो स्वागत योग्य है, क्योंकि लेकिन कश्मीर और जम्मू में ये स्थिति नहीं है, यहाँ भिन्न स्थिति।
तो राघवेंद्र जी, जो प्रमोद जी का कहना है कि संरक्षण के पीछे सरकार का यहाँ मंशा संरक्षण की थी और संरक्षण के पीछे यहाँ आतंकवाद वापस आ गया है। ऐसी स्थिति में इनको वास्तव में संरक्षण की अब आवश्यकता है या इस संरक्षण को अब समाप्त किया जाना चाहिए?
मैं थोड़ी सी एक बहुत मज़ेदार बात बताना चाहूँगा, जैसे वकील साहब ने भी बोला है। आप देखिए जैसे वहाँ के अलगाववादियों को पाकिस्तान पैसा दे रहा है, भारत पैसा दे रहा है। ऐसे ही मैं और इससे आगे बोलूँ कि जो पाकिस्तान अमेरिका की केबल ग्रांट पर चलता है, ठीक, पाकिस्तान का कोई अपना वो नहीं है, अमेरिका की दया पर चल रहा है, वो पाकिस्तान किस हद तक करता है। पाकिस्तान, अमेरिका ने पैसा दिया पाकिस्तान को, पाकिस्तान में से उस कुछ पैसा पाकिस्तान ने दिया अमेरिका में गुलाम नबी फई, फई क्या नाम है वो उसको, और उसको किस बात के लिए दिया कि तुम यहाँ के चुनाव में पैसा लगा करके कुछ सांसदों को जिताओ और वो पाकिस्तान में हमारा पक्ष रखेंगे। पाकिस्तान की मैं कहूँ कि मंशा देखिए, उसी से कर्ज लेकर के, उसी के यहाँ, उसी के चुनाव में फंडिंग करके, उसी को लोग खरीद करके अपने एजेंडों को मजबूत कराने का काम करता है। यही वो भारत में भी कर रहा है। और इसी का एक छोटा नैनो वर्जन जो आप बोल रहे हैं कि वहाँ के जो अलगाववादी हैं वो भी हैं, भारत का पैसा ले रहे हैं, भारत के खिलाफ उपयोग कर रहे हैं, पाकिस्तान से पैसा ले रहे हैं, भारत के खिलाफ कर रहे हैं। वास्तव में इन सत्तर सालों में हमारी सरकारों ने इसको समझने का प्रयास नहीं किया। पहली बार ऐसा हुआ है कि सारी की सारी चीजें एक्सपोज हुई हैं और अमेरिका को भी लगा कि ये सब क्या हो रहा है। जब भी अमेरिका होता था, भारत और पाकिस्तान को बराबर पे बैठा के बात करता था, हमारे प्रधानमंत्री को और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री को बराबर का मानता था। अब उसको समझ में आया कि ये तो हम बहुत गफलत में हैं और पाकिस्तान तो हमें बहुत बड़ा धोखा दे रहा है, इसलिए दुनिया के सारे देशों ने उसके ऊपर से हाथ खींच लिया है। और मुझे लगता है कि पाकिस्तान जितना एक्सपोज इस समय हुआ है उतना कभी नहीं हुआ। और पाकिस्तान तो एक्सपोज क्या खत्म होने की कगार पे खड़ा है। बलूचिस्तान देखिए, गिलगित देखिए, बाल्टिस्तान, सारा का सारा पाकिस्तान के खिलाफ है और वो दिन दूर नहीं है जब पाकिस्तान का एक और टुकड़ा होने वाला है।
प्रमोद जी, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें, सरकार ने वहाँ से अमरनाथ पर्यटकों को और यात्रियों को, बाकी सभी को जो है Jammu Kashmir खाली करने के लिए एक सूचना दी है। और वर्तमान में देखें तो अर्धसैनिकों बलों की जो है वहाँ पर तैनाती अत्यधिक मात्रा में हो रही है। सरकार की मंशा Jammu Kashmir के प्रति बहुत साफ दिखाई दे रही है। यहाँ पर सोचने वाली बात यह है कि आने वाले दिनों में कुछ ऐसा बड़ा होने वाला है जिसे हम ये कहेंगे कि क्या वास्तव में भारत के साथ न्याय हुआ।
देखिए, धारा पैंतीस ए पे मेरी जहाँ तक जानकारी आ रही है कि इसी महीने में माननीय सुप्रीम कोर्ट इस पे सुनवाई करने वाला है, निर्णय भी हो सकता है। अब प्रश्न यहाँ धारा पैंतीस ए की वैधानिकता पर ही है कि धारा पैंतीस ए जो जोड़ी गई है जिस प्रेसिडेंशियल ऑर्डर से, वो ऑर्डर देने का उनको अधिकार था भी या नहीं, या अधिकार था तो किस सीमा तक था, तो उसकी वैधानिकता पे प्रश्न चिन्ह लगा हुआ है और उसका निराकरण माननीय सुप्रीम कोर्ट को करना है। और हम देख रहे हैं कि जो वहाँ मुख्यमंत्री के पद पर बैठे हुए लोग हैं, वो आग लगा देने की और हाथ जला देने की, शरीर जला देने की और कश्मीर जला देने की जब बात कर रहे हैं, और दूसरी तरफ हमारे देश में संविधान का मतलब कानून का शासन है, तो माननीय सुप्रीम कोर्ट अगर किसी विषय पे सुनवाई करेगी तो निर्णय भी देगी और उस निर्णय को लागू कराना सरकार का न केवल कर्तव्य है बल्कि सरकार की एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है और भावना भी है।
फिर हाथ जोड़ लेते हैं वो लोग अब तो वो लोग तो हाथ जोड़ने की बात कर रहे हैं।
तो अगर मान लीजिए पैंतीस ए पे कोई निर्णय आता है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि पैंतीस ए इलीगल है, माननीय राष्ट्रपति जी को ये पैंतीस ए प्रेसिडेंशियल ऑर्डर पास करने का अधिकार नहीं था, तो फिर ये जो आग लगाने वाले लोग हैं, ये Jammu Kashmir जला देने की बात करने वाले लोग, जो जिम्मेदार लोग थे वहाँ के, जो वहाँ के शासन के प्रमुख थे, जो शासन चलाने के जिम्मेदार थे, अगर ये इस तरह की बातें करेंगे तो एहतियातन कदम उठाना तो अत्यावश्यक है। और ये एहतियातन कदम मुझे लगता है ऐसे उठाए जा रहे हैं, इससे ज़्यादा और कुछ मैं नहीं समझता।
राघवेंद्र जी, जैसे कि इसमें चर्चा में है कि पैंतीस ए प्रेसिडेंशियल ऑर्डर के तहत लाया गया था, अगर इसमें हम अपनी कानूनी बातों को देखें तो वास्तव में क्या इस पैंतीस ए को राष्ट्रपति के द्वारा समाप्त भी किया जा सकता है?
अब मुझे लगता है जो जाने का रास्ता है वही आने का रास्ता है, लेकिन मैं कहूँ कि देश की एक व्यवस्था है।
सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट
माननीय सुप्रीम कोर्ट में इस विषय पर चर्चा हो रही है, इस पर रिट लगी हुई है। हमारे जे एन के स्टडी सेंटर जो हमारा, उसने इसके ऊपर पूरी रिसर्च करके उसमें रिट लगाई हुई है और जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का निर्णय होगा वो सबके लिए होता है। लेकिन इसमें है कि अगर करने का अधिकार है तो वापस होने का भी होना ही चाहिए, ये तो बट नेचुरल है। दूसरा मैं इसमें एक छोटी सी बात कहना चाहूँगा कि जो हम बात करते हैं वहाँ की बहुत सारी चीज़ों की, चाहे वो हम अस्पा की बात करें, तो मेरा प्रश्न आप दोनों विद्वानों से भी है कि आखिर सेना किसके लिए होती है?
बॉर्डर के लिए होती है ना। 2800 किलोमीटर का अनडिफाइंड बॉर्डर है, अगर वहां हमारे सैनिक जा रहे हैं तो उसमें क्या गलत है? अब सेना लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए नहीं है, ये समझने की आवश्यकता है। लेकिन रोजाना प्रश्न खड़े होते हैं, इतने सैनिक क्यों पहुंचा दिए, इतने सैनिक वहां पहुंचा दिए, तो ये तो हमारा काम है। हमारे आज तक 21 परमवीर चक्र मिले, उसमें से अधिकांश परमवीर चक्र हमें Jammu Kashmir में लड़ते हुए मिले हैं।
रोज फायरिंग हो रही है वहाँ, रोज वायलेशन हो रहा है।
सेना के जाने से पेट में दर्द केवल उन्हीं लोगों के है जो पैंतीस ए को हटवाना नहीं चाहते, जो भारत विरोधी है, जिनकी सोच और मानसिकता ऐसी है कि उनकी दुकानदारी चलती रहे। आज उनकी दुकान में मद्दी होगी, कल बंद भी हो जाएगी। इसलिए सबसे ज़्यादा पेट में दर्द अगर किसी को है तो उन्हीं लोगों को है। प्रमोद जी, इस चर्चा के लिए आप पधारे, आप राघवेंद्र जी आप इस चर्चा के लिए पधारे, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं यहाँ दखल न्यूज़ के माध्यम से न्याय के क्षेत्र में इस भारतवर्ष के साथ हो रहे इस कठोर और गंभीरतम अन्याय की बात को आज मैंने उठाई है। पुनः मैं आपके साथ पुनः हाजिर होऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद।
आप देख रहे हैं दखल NEWS.
Rabindranath Tagore University, formerly known as AISECT University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University.
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गांव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक,
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल न्यूज़।
From quality education to 100% placement assistance, student gets everything at LNCT University.
इसीलिए LNCT University है most trusted name among students. Admissions open for UG and PG.
Choose the best to be the best. LNCT University. Log on to lnctu.ac.in.
आप देख रहे हैं दखल न्यूज़।